हेलो दोस्तों, आपका Mission Study Channel में स्वागत है।
चार ऐसे काम जो आपको फिजिक्स में टॉपर बना सकते हैं। तो हेलो स्टूडेंट, मेरा नाम है शुभम और आप देख रहे हैं शुभम लेक्चरर चैनल। तो चलिए स्टूडेंट, इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं कि Board Exam में फिजिक्स में अच्छे मार्क कैसे लाएं, अर्थात फिजिक्स में 90% से एबव मार्क कैसे लाएं। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा जिनको अगर आप फॉलो करते हैं तो Board Exam में आप 90% से एबव मार्क ला सकते हैं, वो भी फिजिक्स में। ठीक है, तो स्टूडेंट फिजिक्स में सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि इसमें कितने पार्ट होते हैं, कितने पार्ट में आप फिजिक्स को मैनुअली बांट सकते हैं। तो हम लोग स्टूडेंट इसे मेनली चार पार्ट में बांटते हैं। वो पार्ट कौन-कौन से हैं? सबसे पहला जो फिजिक्स में होता है स्टूडेंट, वो होता है थ्योरी। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक, तक देखिएगा, फिजिक्स में आप काफी अच्छा ग्रो कर लेंगे अगर वीडियो लास्ट तक देखते हैं तो, और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ठीक है, फर्स्ट है थ्योरी, सेकंड है बच्चों न्यूमेरिकल। इतने जो है हम स्टेप्स कर सकते हैं फिजिक्स को, इतने स्टेप्स में बांट सकते हैं। ठीक है, थर्ड है बच्चों डेरिवेशन, डेरिवेशन, और फोर्थ हमारा है स्टूडेंट फार्मूला, फार्मूला। यही चार काम आपको करने हैं, बट सही ढंग से करना है, तभी जो है आपको क्या कर सकते हैं, फिजिक्स में अच्छे मार्क ला सकते हैं। नंबर वन देखिए, फिजिक्स में स्टूडेंट थ्योरी होती है, न्यूमेरिकल तो होता ही है, सभी बच्चों को पता होगा जो क्लास ट्वेल्व में है, यानी कि Board Exam की तैयारी कर रहे हैं। और थर्ड जो है आपका स्टूडेंट स्टेप, वो है डेरिवेशन। ये भी आप जानते होंगे, जो है चार से पांच नंबर का पूछा जाता है डेरिवेशन वो, ठीक है। और फोर्थ है बच्चों फार्मूला, क्योंकि फार्मूला के बिना आपका ये नहीं लगेगा। ये दोनों जो है स्टूडेंट एक दूसरे से लगभग रिलेटेड हैं, ये और ये, न्यूमेरिकल और फार्मूला, क्योंकि बिना फार्मूले के न्यूमेरिकल नहीं लग पाएगा। और स्टूडेंट डेरिवेशन से भी आपको ये प्राप्त होता है, यानी कि ये चारों जो है आपस में रिलेटेड हैं। अब आपको किस प्रकार से इसको पढ़ना है अगर फिजिक्स में अच्छे मार्क लाने हैं तो, तो चलिए हम लोग स्टेप बाय स्टेप समझते हैं स्टूडेंट। तो ये चार काम आप लोग जरूर कीजिएगा। चारों में से आपको किस प्रकार से किसे कितना टाइम देना है ये मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए स्टूडेंट देखते हैं। तो सबसे पहला जो स्टेप है वो क्या है स्टूडेंट, सभी इंपॉर्टेंट जो थ्योरीज हैं उन्हें जरूर पढ़ें। तो स्टूडेंट थ्योरी का मतलब क्या होता है, जैसे कोई भी टॉपिक है उसे हम थ्योरी के अंतर्गत हमने लिया है, ठीक है। जैसे टॉपिक है मान लीजिए लॉरेंज बल हो गया या फिर हो गया ये सब, ठीक है, जो नियम हैं, फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरणा संबंधी नियम, ये सब जो टॉपिक है स्टूडेंट, ये थ्योरी के अंतर्गत आते हैं। तो जितने भी इंपॉर्टेंट थ्योरी हैं उसको आप जरूर पढ़िए फिजिक्स में, ठीक है। जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है उनको आप एक साइड में कर लीजिए, आप अपने तरफ से लिख लीजिए एक साइड में, और जो कम इंपॉर्टेंट है उनको आप अलग लिख लीजिए, ठीक है। राइट साइड में मान लीजिए आप लिख लीजिए इसे, यानी कि स्टूडेंट जो ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके थ्योरी है, ज्यादा इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है, उनको आप जो है स्टूडेंट क्या दें, ज्यादा समय दें, ठीक है। आप टाइम जो है इनको अच्छा टाइम दे, तभी आपका जो है ज्यादा इंपॉर्टेंट वाला हो पाएगा सॉल्व, ठीक है। और इनको भी टाइम दे, क्योंकि स्टूडेंट जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो तो आपके Board Exam में आ ही सकता है, उनको आप जब तक आपके दिमाग में न चला जाए तब तक आप उसे पढ़िए, ठीक है, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और जो स्टूडेंट कम इंपॉर्टेंट हैं उनको आप थोड़ा कम समय दे सकते हैं, लेकिन उन्हें भी पढ़कर जरूर जाइएगा, क्या पता वो भी आ सकते हैं आपके बोर्ड परीक्षा में, ठीक है। तो सबसे बड़ी बात है स्टूडेंट की थ्योरी को आप जरूर पढ़ें, कुछ प्रैक्टिस करें, सेट प्रैक्टिस सेट्स को लगाएं, ठीक है, अनसॉल्व पेपर को सॉल्व करें, जिससे आपकी थ्योरी न्यूमेरिकल सभी जो है काफी ज्यादा स्ट्रांग होंगे। तो ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है उन्हें आप अलग लिख लीजिए, जो कम इंपॉर्टेंट है उन्हें अलग रखिए, और दोनों में से सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है उसे समय दीजिए काफी अच्छे से, जब तक आपकी आपको अच्छे से आ ना जाए तब तक आप उसका प्रैक्टिस करते रहिए। और जो कम इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट उसको भी आप पढ़कर जरूर जाइए, ठीक है, चाहे थोड़ा सा ही पढ़िए। तो स्टूडेंट ये था आपका फर्स्ट टिप्स। अब हम लोग देखते हैं सेकेंड टिप्स क्या है स्टूडेंट, जो सेकेंड काम है जो आपको करना है। तो फर्स्ट तो ये हो गया कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और थ्योरी को जरूर पढ़कर जाइए। यहाँ पर भी दो चीजें होती हैं, ज्यादा इंपॉर्टेंट और कम इंपॉर्टेंट। न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस जरूर करें। अब बच्चों जो न्यूमेरिकल होते हैं फिजिक्स में जो है न्यूमेरिकल का एक महत्वपूर्ण योगदान है, तो आप लोग न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस जरूर करें, न्यूमेरिकल को लगातार लगाएं, ठीक है। अब न्यूमेरिकल लगाने के लिए आपको आवश्यकता होती है फार्मूला की, तो फार्मूला भी मैं अभी नीचे बताऊंगा आपको, क्योंकि चौथा आपका फार्मूला ही है, ठीक है। तो फार्मूला आप ज्यादा से ज्यादा याद करें, न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस जरूर करें स्टूडेंट। ज्यादा जो न्यूमेरिकल्स में भी कुछ ऐसे होते हैं जो ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो कम इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो आपको करना वही है, ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है स्टूडेंट उसको आप दूसरे किसी अलग पेज में लिखिए, जो कम इंपॉर्टेंट है उसको आप लोग किसी दूसरे पेज में लिखिए, ठीक है, अनदर पेज में, और उन दोनों को क्या कीजिए, सॉल्व कीजिए, ठीक है। अगर आपको फिजिक्स तेज करना है तो न्यूमेरिकल्स आपको अच्छे से आना चाहिए, न्यूमेरिकल सॉल्व करना आना चाहिए, जो है आपका मैथ सही होना चाहिए, ठीक है। तो न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस आप जरूर कीजिए अगर आपको Board Exam में फिजिक्स में अच्छा नंबर लाना है तो। तो यहाँ पर जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है उनको आप अलग लिख लीजिए, उनकी प्रैक्टिस तब तक कीजिए जब तक वो सॉल्व ना हो जाए, ठीक है। और हमेशा कुछ नए फार्मूले की खोज करते रहिए, यही फिजिक्स में आपको करना है। और कम इंपॉर्टेंट जो है उसको किसी अन्य पेज में लिखिए और उसकी भी प्रैक्टिस कीजिए, ऐसा नहीं है कि उसकी प्रैक्टिस ना करें आप, ठीक है।
तो न्यूमेरिकल को आप लोग इस प्रकार से बांट सकते हैं। अब आप लोग कैसे बांटेंगे, जैसे मान लीजिए इधर आपने लिख दिया ज्यादा इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट मतलब वही, ठीक है, और इधर आपने लिख दिया कम इंपॉर्टेंट। यही काम आपको सभी में करना है, चाहे वो थ्योरी हो, ठीक है, थ्योरी में भी आपको जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है उन्हें एक अलग साइड में, और जो कम इंपॉर्टेंट है इनके बीच दीवार कर दीजिए। यानी कि स्टूडेंट इधर आपको क्या करना है, इधर आपको टाइम अच्छे से देना है, टाइम जो है ज्यादा देना है, ठीक है, टाइम आपको ज्यादा देना है। इधर जो है स्टूडेंट टाइम इनको भी आपको देना है, ऐसा नहीं है कि इनको टाइम ना दें, क्योंकि बिना टाइम दिए तो कुछ भी आपका क्लियर नहीं होगा, तो इनको टाइम थोड़ा कम आप दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट इनको भी टाइम देना है, और जब तक ये आपका लग नहीं जाता तब तक आप लोग इस न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करते रहें, और जो कम इंपॉर्टेंट है उनको भी आप एक दो बार प्रैक्टिस कर लें ताकि जाएं तो आपके दिमाग में उससे रिलेटेड कुछ टॉपिक रहें, ठीक है। तो ये था स्टूडेंट टाइम मैनेजमेंट का। तो आप लोग ऐसे सभी में, चाहे वो थ्योरी हो, चाहे न्यूमेरिकल हो, चाहे डेरिवेशन हो, चाहे फार्मूला हो, आपको दो चीजें पहले देखनी है जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, Board Exam आपके नजदीक है तो इसकी दृष्टि से आपको ज्यादा इंपॉर्टेंट को अलग रखना है और कम इंपॉर्टेंट को अलग, और लेसन वाइज आपको स्टूडेंट लगाना है, ठीक है, चाहे वो न्यूमेरिकल हो चाहे थ्योरी हो। अब चलिए देखते हैं तीसरा अपना काम क्या करना है आपको। तीसरा है हमारा स्टूडेंट सभी महत्वपूर्ण डेरिवेशन को जरूर करें, यानी कि स्टूडेंट डेरिवेशन आपको काफी ज्यादा करना है। डेरिवेशन जो है जो आपको ज्यादा इंपॉर्टेंट लग रहे हैं उन्हें आप लोग डेरिवेशन को सिद्ध करना सीख लीजिए, ठीक है। कुछ डेरिवेशन मैंने भी बताया, अगर आप क्लास ट्वेल्व में हैं तो जाकर देख सकते हैं। तो सभी महत्वपूर्ण डेरिवेशन को जरूर करें। इसमें भी दो बातें आती है जो मैं आगे आपको बताया था कि ज्यादा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और जो कम इंपॉर्टेंट है उन दोनों की कैटेगरी आप बना लीजिए। और उसके बाद में स्टूडेंट एक आप कॉपी खरीद लीजिए, जो कॉपी, ठीक है, एक अच्छी सी कॉपी आप ले लीजिए और उसमें क्या कीजिए, डेली प्रैक्टिस कीजिए, डेली प्रैक्टिस, चाहे वो स्टूडेंट डेरिवेशन हो, और एक कॉपी कम से कम आप जो है अपने Board Exam से पहले उसे फिल कर दीजिए, ठीक है। तो इससे होगा क्या स्टूडेंट, आपको ये पता चलेगा कि मैंने कितना मेहनत किया है। एक सब्जेक्ट की एक अलग कॉपी अपनी रखें और जो स्टूडेंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसको आप लोग क्या कीजिए, एक अलग कैटेगरी में रखिए। जो इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, कई डेरिवेशन ऐसे हैं जो काफी ज्यादा पूछे जाते हैं, ये तो आपको पता होगा। तो इसको आप लोग किसी भी पेज में एक अलग पेज में रखिए और जो कम इंपॉर्टेंट है इसको अलग रखिए, ठीक है। इससे आप लोगों का क्या होगा कि जितने भी इंपॉर्टेंट डेरिवेशन होंगे उनका पता चलेगा और आप लोग उसे डेरिवेट करना सीख जाएंगे। तो स्टूडेंट ये था आपका तीसरा टिप्स कि डेरिवेशन को भी आपको करना है, ठीक है। अपनी एक अलग कॉपी रखनी है, उसी कॉपी में आपको प्रैक्टिस करना है डेली और उसको क्या करना है, फिल करके Board Exam तक आपको एग्जाम देने जाना है। तो ये था स्टूडेंट आपका तीसरा टिप टिप्स। और अब हम लोग देखते हैं अपना लास्ट टिप्स। तो लास्ट टिप क्या है स्टूडेंट, ये तो आपको पता ही होगा कि फिजिक्स में कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट और कितना ज्यादा मायने रखता है। देखिए क्या, जितने भी इंपॉर्टेंट फार्मूला, बच्चों यहाँ पर फार्मूले की बात हो रही है और फार्मूला आपको भी पता होगा कि फिजिक्स में कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट फार्मूला है उन्हें अवश्य याद करें। यानी कि जो फार्मूला होते हैं स्टूडेंट, फार्मूला ये डायरेक्टली आप किससे स्टूडेंट रिलेटेड होता है, आपके न्यूमेरिकल से, ठीक है। अब अगर न्यूमेरिकल को आपको अच्छा बनाना है फिजिक्स में तो आप लोगों को फार्मूला तो याद करना ही होगा। ये दोनों एक दूसरे से कोरिलेटेड होते हैं, यानी कि फार्मूला पता है तो न्यूमेरिकल आपका लगेगा, ठीक है, ये होता है स्टूडेंट। और उसके बाद में स्टूडेंट जो फार्मूला होता है इसको आपको सभी चैप्टर से कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूले ले लेने हैं, जिससे आपके Board Exam में ज्यादा आपको, अगर आप क्लास ट्वेल्व में तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा न्यूमेरिकल ज्यादा आया है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको फार्मूला याद करना है। तो ये था स्टूडेंट आपका चौथा टिप्स। तो I hope कि आपको चौथा टिप्स भी पसंद आया होगा। तो इस प्रकार से अगर आप तैयारी करेंगे तो आपकी Board Exam में अच्छा मार्क आएगा, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले आपको थ्योरी अच्छे से पढ़नी है, दूसरा आपको न्यूमेरिकल लगाना है, न्यूमेरिकल के लिए आपको फार्मूला याद करना है और डेरिवेशन करना है, ठीक है। जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है उनके उन्हें अलग कीजिए, जो कम इंपॉर्टेंट है उन्हें अलग। तो स्टूडेंट ये था आपका फोर टिप्स। अब स्टूडेंट अगर आप क्लास ट्वेल्व में हैं तो इन सभी को अच्छे से फॉलो कर सकते हैं। तो स्टूडेंट वीडियो के लास्ट में मैं यही करना चाहूंगा कि अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो स्टूडेंट थैंक यू।